Season four episode seven start होता है और हमें एक कंपैरिजन सीन दिखाया गया है। इसमें एक टाइम पीरियड गुजरता हुआ हमें दिखता है। इस टाइम पीरियड में Kim जो काम कर रही होती है मेसा वर्डे के ऊपर, उनकी बहुत सारी ब्रांचेस ओपन होती है। सिमिलरली सॉल का जो रूटीन होता है, यानी कि वो सेल फोन सेल कर रहा होता है, वो भी अच्छा चलने लग जाता है। इन दोनों का रूटीन हमें दिखाया गया है कि ये दोनों बहुत ही बिजी है। इनकी जो लाइफ है, इसमें वो एक दूसरे से टकरा जाते हैं, पर एक सिग्निफिकेंट चेंज वो ला सके ऐसा कुछ भी नहीं होता। वो एक साथ ही रहते हैं, एक घर में ही रहते हैं और अपने अपने शेड्यूल में वो बहुत ही बिजी होते हैं। अब एक सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ टाइम गुजर गया है और अब सॉल का एक ईयर कंप्लीट हो चुका है। वो अपने फर्म के लिए एक ऑफिस ढूंढता है। ये उसे ऑफिस अच्छा लगता है और अपने जो प्लान होते हैं इस ऑफिस के साथ, वो ये सब ऑफिस के प्लान ह्यूल को बता रहा होता है। हाँ, पहले लगता है कि ये Kim ही है जो ये प्लान सुन रही है, पर ये एक्चुअल में ह्यूल होता है। तो सॉल उससे पूछता है कि तुम्हें ये कैसा लगा? ह्यूल उसे बोलता है कि मुझे लगा था कि एक लॉयर के लिए और एक बड़ा ऑफिस होना चाहिए। नेक्स्ट सीन में हम सोलामांका के पास आते हैं। अब अब टाइम पीरियड गुजर गया है तो सोलामांका की भी प्रोग्रेस हो चुकी है। सालामांका कोमा में एक बेड, सालामांका कोमा जैसे बेड पर पड़े हुए थे, पर अब वो बेड में बैठ सकते हैं। वो अभी भी बोल नहीं सकते, पर अपनी हैंड की मूवमेंट कर सकते हैं। जैसे वो हमें breaking bad में दिखाई गई थी कि घंटी हमेशा बजाते हैं, तो इस तरह से वो हाथ की मूवमेंट कर सकते हैं। उनका जो रिस्पॉन्स होता है वो अभी भी डिलेड होता है, पर डॉक्टर उनकी, पर Gus की जो डॉक्टर होती है वो हमेशा उनसे एक्सरसाइज वगैरह कराती रहती है। हमें फिर दिखता है कि सालामांका पानी का ग्लास गिरा देते हैं। वो नर्स को चेकआउट उन्हें करना होता है, इसलिए वो गिराते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Kim के ऑफिस पे पार्टी हो रही होती है। वह वो सॉल को लेकर जा रही होती है। सॉल उसे बोलता है मैं इन सब से क्या बोलूँगा। Kim बोलती है कि तुम ठीक रहोगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। सॉल फिर Kim के ऑफिस में जाता है, उसकी जो ट्रॉफीज वगैरह होती है वो सब देखता है। फिर पार्टी में कन्वर्सेशन हो रही होती है तो Kim का जो पूरा ऑफिस है वो स्कीइंग पे जाने वाला होता है। रिच ये सब बता रहा होता है। सॉल रिच को आइडिया देता है कि तुम्हारा जो आउटफिट है उस पर तुम्हें तुम्हारे कंपनी का लोगो डालना चाहिए, इससे क्लाइंट आउटरीच भी होगी और लोगों को तुम्हारा नाम भी पता रहेगा। वो उसका बजट बढ़ाने की कोशिश कर रहा होता है। वो उसे प्लेन के लिए भी बोलता है कि तुम्हारे एम्प्लॉयज़ के लिए तुम प्लेन से उन्हें स्की ट्रिप पर लेकर जाओ। सबको सॉल बहुत ही पसंद आता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि अंडरग्राउंड लैब का जो प्रोजेक्ट होता है वो अच्छे से चल रहा होता है। सब वर्कर काम कर रहे होते हैं, पर अब बहुत बड़ा टाइम पीरियड गुजर गया है। अब बहुत दिन हो चुकी है कि वो बाहर नहीं गए। उन्हें काम पर ले जाया जाता है। उसी ट्रक में उन्हें फिर से उस फैसिलिटी में छोड़ दिया जाता है वो जहाँ रह रहे होते हैं। उन्हें कहाँ भी घूमने की परमिशन नहीं होती। जब वो अंडरग्राउंड होते हैं तो काय और उसकी फ्रेंड की फाइट हो जाती है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि जो डॉक्टर्स Gus ने सालामांका की केयर करने के लिए भेजी होती है वो Gus के पास आई हुई होती है। उसके साथ वो डिनर कर रहा होता है।
वो गस को बोल रही होती है कि अब जो प्रोग्रेस हुई है बहुत ही अच्छी है, कुछ ही दिनों में सालामांका फिर से चलने फिरने लग जाएगा। सालामांका की प्रोग्रेस की सीडी उसने बनाई होती है, वो वीडियो गस देखता है। गस फिर देखता है कि नर्स को चेकआउट करने के लिए सालामांका ने वाटर का जो ग्लास था वो नीचे गिरा दिया था। गस को फिर लगता है कि सालामांका को हम ऐसा ही रखेंगे, यानी कि वो ज़्यादा कुछ कर भी नहीं पाएगा। तो डॉक्टर को बता देता है कि ये जो प्रोग्रेस है ये ठीक है। अब वो उसे घर जाने के लिए बोलता है। डॉक्टर बोलती है कि हम और भी प्रोग्रेस कर सकते हैं, पर गस फिर नहीं मानता। सॉल फिर जहाँ बहुत सारे क्रिमिनल्स होते हैं ऐसे नेबरहुड में अपने फ़ोन सेल कर रहा होता है। वह एक पुलिस ऑफिसर सिविलियन की तरह कपड़े पहनकर सॉल के पास आता है। सॉल उसे पहचान लेता है कि एक पुलिस ऑफिसर है। फिर वो सॉल को बोलता है कि तुम्हारा एक जो क्लाइंट है वो मेरे पास आया था, तुम्हें यहाँ फ़ोन सेल नहीं करना चाहिए क्योंकि ये जो सब लोग हैं ये इलीगली काम करते हैं और इससे हमें बहुत ही तकलीफ़ हो रही है। वो उसे सजेस्ट करता है कि तुम मॉल के पास जाकर वगैरह ये सब सेल कर सकते हो। सॉल मान नहीं रहा होता। सॉल बोलता है कि मेरे पास इसका परमिट है, मैं जहाँ चाहे वहाँ सेल कर सकता हूँ। वो पुलिस ऑफिसर उसे पोलाइटली आस्क कर रहा होता है। फिर वह ह्यूल आता है और ह्यूल को लगता है कि वो पुलिस ऑफिसर इसको हरास कर रहा है, पर ह्यूल को पता नहीं होता कि ये पुलिस है। ह्यूल ने हेडफोन पहने होते हैं। सॉल उसे बोलता है कि तुम्हें इसे नहीं मारना है, पर ह्यूल उसके सर पर ग्रोसरी से मार देता है। फिर ह्यूल अरेस्ट हो जाता है। एक सीन में हमें दिखता है कि कॉन्ट्रैक्टर और माइक दोनों एक साथ बात कर रहे होते हैं। वो कॉन्ट्रैक्टर माइक को बोलता है कि मेरे जो गाइस है ये ऐसा फाइट वगैरह कभी भी नहीं करते। अब बहुत ज़्यादा दिन हो चुके हैं और घर से भी, भी बहुत ही दूर है, इसलिए उनका दिमाग ज़रा ठिकाने पर नहीं है। इनको ज़रा रेस्ट और रिलैक्सेशन की ज़रूरत है। यानी कि वो माइक को इनडायरेक्टली बोल रहा होता है कि इन्हें तुम बाहर में लेकर जाओ और इन्हें ज़रा तुम इंटरटेन करो। सॉल फिर कोर्ट रूम में होता है और ह्यूल के पास होता है। ह्यूल की उसने बेल कराई होती है और ह्यूल को बोलता है कि तुमने जो किया है इसके लिए तुम्हें जेल हो सकती है, पर तुम्हें ज़्यादा जेल में नहीं जाना पड़ेगा। ह्यूल उसे बोलता है मुझे जेल में फिर से नहीं जाना। ह्यूल सॉल को बोलता है कि मैं जेल में नहीं जा सकता, मैं जेल में जाऊँ उससे पहले मैं यहाँ से भाग जाऊँगा। सॉल बोलता है कि अगर तुम भाग गए तो हमेशा तुम पर वारंट रहेगा, तुम ये नहीं कर सकते। ह्यूल फिर भी मान नहीं रहा होता। सॉल उसे समझाता है कि मैं तुम्हें ऐसी डील दूंगा कि तुम्हें जेल में नहीं जाना पड़ेगा। फिर सॉल Kim के पास आ जाता है। Kim को बोलता है कि ह्यूल की केस तुम प्लीज़ ले लो। वो Kim को एक प्लान बता रहा होता है कि जो ऑफिसर है उसे टेम्पर इश्यूज है, ये टेम्पर इश्यूज हम एग्रीवेट करेंगे, जब कोर्ट में वो एंग्री हो जाएगा तब जज को पता चल जाएगा कि ये मिसकंडक्ट है और फिर ह्यूल बच जाएगा। Kim फिर उसकी केस ले लेती है और Kim बोलती है कि ऐसा हम कुछ भी नहीं करने वाले। Kim फिर एडीए के पास होती है और उसे डील बता रही होती है, पर एडीए मान ही नहीं रही होती है। वो बोलती है कि ह्यूल को अब एटीन मंथ्स के लिए जेल में जाना पड़ेगा। Kim उसे बोल रही होती है कि ये मिसअंडरस्टैंडिंग है, फिर भी वो मान नहीं रही होती। Kim सॉल को बोलती है कि उसे जेल में तो जाना ही पड़ेगा। सॉल बोलता है कि मुझे कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। Kim को फिर आइडिया आता है और वो शॉपिंग करने चली जाती है। इस आइडिया को ही अब वो रियलिटी में कन्वर्ट करने वाली होती है। फिर वो सॉल को कॉल करती है और बोलती है कि तुम जो भी कर रहे हो वो स्टॉप कर दो, मुझे एक अच्छा आइडिया आया है।
ये आइडिया क्या था ये हमें नेक्स्ट एपिसोड में पता चलेगा। यही एपिसोड खत्म हो जाता है।